राजस्तनी महिला हकले पालनकरा येता अटी पोभित्र आरू स्वामीर डिधो जीमनर कामनारू हुज जुक को बर कामनारे उज्जाभितो येता ब्रथ होल गन्गुर ब्रथ ए ब्रथ अट हेंदूर पिंधुआ नियम सलिया हिसे। पुरानर मते हाधारन महिला हकलार उपरत पारभोटी देबिये हेंदूर एरीडी सील। यार पासोते कुली निस्त्री हकले पुजार बावे आहुटे पारभोटी ए निजर आंगुली काती तेजरे हिंहतर हे उटात हेंदूर पिंधाय सील। अखिल भारट्य अग्रबाल हन्मीलान अर उद्धी गट आरू राधाकिस्त मंदिर अर होजुगाट आजे गंगुरुट खपुपल इखट्टि प्रिक्र सोहरर माज़दी उलिया है एक पनाइध्ध हांगास के देखो भादात्तार। प्रिक बजार के तरफ से जो चारा ली आती है। राधुस्तनी मुहिला हकले परंप्रागोटा हास्पुशा करू आ लंकर प्रिधान करी। एडरे विभाहिता मुहिला आरू औ विभाहिता हकले एई हुबाचत्तत्त अंखलोई निजर मनुकामना पुरना थे भगवान अरुसरत पाठना करे। पाठना करें अरुसरत पाठना करें अरुसरत पाठना करें विभाहिता है। अरुसरत प्रोगर में ये प्रोसेशन के साथ पूरे धूम घाम से इस्टाट के है। हम लोग चाहते हैं कि हर साल हम लोग इससे ज्यादा और अच्छे से मनाएं। समाज के सभी लोग हमारा साथ थे और आगे बढ़ाएं। ये गंगोर का हम लोग का अगरवाल समाज का वह बड़ा उत्सव है। कि हर सुहागन लोग अपने सुहाग को अमर रखने के लिए और पुवारी लड़कियां अच्छा वर्म प्राप को इसके लिए ये उत्सव बनाती है। भोली जिस दिन मंगलाई जाती है उस दिन से ये पुजा जाता है और आज तीज के दिन ये विसर्जन होता है। हम लोगों ने आज ये नव गठी अगरवाल सम्माज के बैनर में ये उत्सव रखा है। आज सुबह हम लोग राधा कृष्ण मंदिर के साथ ये प्रोग्राम रखे हैं। सुबह लगपक डेड़ सो से पोने दो सो लेडिस यहां पर आके गणबोर माता की पूजा की है। उन्हें हम उपार के सवरूप में एक सुसजित एंवलप उसके अंदर सुहाग का समाथ और एक अंभोल भी से स्प्रीद और अन्या सारी उत्सव के बारे में चानकारी देते हुए एक उखलेट भी हम लोग अगरवाल समाज के बैनर में विद्रन दिये हैं। और फूल दूम इत्यादी की च्वारा की फ्रेम ही उन्हें दिये हैं। वो लोग घर से आये और फुजा की ये सबको बहुत अच्छा लगा। ये उत्सब विद्मोगड में पहली बार को रहा है। ऐसा उत्सब परके हम अपने आपको सोगाग्या समझते हैं। और हर वर्शिस को करने के पुरी फूशिस करें।